नमस्ते दोस्तों बचपन में जब हमारी कोई चीज या खिलोना हो जाता है तो उसे ढूनते ढूनते हमें कभी कभी कोई और भी खोया हुआ खिलोना मिल जाता है वैसे ही जब हम बड़े हो जाते हैं तो कभी कभी ऐसे ही अचानक बड़े रहस्य खुल जाते हैं तो ये रहस्य क्या है, जिसे आज राजकुमार विक्रम सुल जाएंगे, उसके लिए आपको हमारे साथ चलना पड़ेगा, क्यूंकि देखोगे तो जानोगे, और जानोगे तो समझोगे ना, है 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 है, कुछ पता चला, दूर दूर तक पानी यूही शान्त है, अजीब सी ब जहाज गायब हो रहे हैं, और यहां तक तो हम ठीक आए हैं, पर अब पता नहीं चल रहा कि हम हैं कहां, शायद हम सही जगह पर हैं, यहां दिशा यंत्र काम नहीं कर रहा है, इसलिए नाविक यहां से भटक जाते होंगे, लेकिन भटक कर जाते कहां होंगे, ऐसा कौन सा च कर वीव है यहां अरे अरे महराज रुकिए महराज रुक जाईए कहां जा रहे हैं महराज आप महराज सम्हाली वारना गिर जाएंगे नोहा नोहा ओहो इस मायावी शक्ती को कैसे काबू में करूँ पता नहीं कौन सी अंजान सक्ती हमें उस किनारे तक खीच रही है महराज अब ठीक तो है ना महराज हा मुझा मुझे क्या हो गया था हम कौन से टापू पर पहुँचे हैं महराज पेट में चूहे कुष्टी खेल रहे हैं तो क्यों ना हम जंगल में जाकर पहले भोजन का प्रबंद कर ले हाँ चलो यहा तो दूर दूर तक कोई जीव नजर ही नहीं आ रहा अरे वो देखो किसी जहास का नाविक लगता है शायद हमारी तरह ही भटक गया हो भाई साब सुनिए यह मूर्ती तो बिल्कुल इंसान जैसे लग रही है मुझा जरूर कोई बड़ा मुर्तिकार इस ठापो पर रहता है महराज उधर वो देखिए आपको दिखाई दे रहा है कुछ तो गड़बड है यहाँ पर यह मूर्तिया नहीं है इंसान है जिन्हें जादू से इस तरह का बना दिया गया है फिर तो हम जरूर मेडियूसा के टापो पर हैं मर गए अब यह मेडियूसा कौन है मेडियूसा बहुत बड़ी जादोगर्नी है उससे कोई नहीं जीत सकता क्योंकि कोई उससे लड़ ही नहीं सकता ऐसी कौन सी शक्ती है मेडियूसा में कि कोई उससे लड़ ही नहीं सकता उसकी आखों में जो कोई भी देखेगा वो पत्थर का हो जाएगा और बिना उसकी और देखे, कोई लड़ेगा कैसे भला ओ, तो ये बात है, खेर, जो बड़े-बड़े योधा नहीं कर पाते, वो राजा विक्रम कर देते हैं पर हाँ, ये जरूर सुना है कि मेडियूसा से पहले उसके सैनिकों से लड़ना पड़ता है बचो नोओ, संभर कर नोओ झाल जोओ! प्रिज्ट है! संभालो विक्रम चलो जल्दी से उस कुफा में छुप जाते हैं वो आवाज और वो तीर क्या वो ही मेडियो साथी हाँ, अगर एक बार भी हम उसकी आखों में देख लेते तो पत्थर के बन जाते लिकिन अब ये सोचों कि यहां से निकलेंगे कैसे एक ही रास्ता है संग्राम, मतलब लड़ना पड़ेगा माना वो मायावी हैं पर हम भी कुछ कम नहीं लेकिन उससे लड़ेंगे कैसे उसके आखों में तो देख नहीं सकते नुआ से ही कह रहा है मुझा बिना किसी योजना के मेडियो साथ से लड़ना बेवकुफी होगी बहादुरी नहीं पर ये भी तो सच है कि हम यहाँ ज्यादा देर छिप नहीं सकते हैं कहां छुपकर बैठे हो महावीर विक्रम तुम्हारी बहादुरी के किस्से तो हमने बहुत सुने हैं लेकिन देखने में तो कुछ और ही नजर आ रहा है इन पूरी चक्थानों को चूर चूर करने में मुझे ज्यादा वक्त नहीं लगेगा विक्रम तब तक क्या छुपे रहोगे इनमें अब सामना करना ही पड़ेगा लेकिन अगर मैं अपनी आखो पर पट्टी बांद लो तो मेडियूसा का जादू मुझे पर चल नहीं पाएगा है ना चलेगा तो नहीं पर आखो पर पट्टी बांद कर लड़ोगे कैसे महराज मेरे पास एक और उपाय है मुझे पर मेडियूसा की मायावी शक्तियां काम नहीं करेंगी तो मैं एक मक्षी बनकर आपके साथ चलूँगा और आपको मेडियूसा की हर चाल बताता रहूँगा और नुहा आप इस गुफा में ही रहिए मुझा तुम ठीक कहते हो शायद मेडियूसा को हराने की यही एक योजना है मैं तयार हूँ और तुम भी तयार हो जाओ अपने अंत के लिए वाह क्या तरीका ढूना है विक्रम तुमने लेकिन अप लड़ों के कैसे नाक की सीच से आ रहा है तीर वार करो अब अपकी जोडा है फेका तलवार को घुमा कर मारो छक्का मुझा इस तरह तो हम केवल बच सकते हैं उसे खत्म नहीं कर सकते हैं तो ठीक है मैं इशारिस से अगर समझाओ तो क्या आप निशाना लगा लोगे कोशिश करने के सिवा हमारे पास और कोई चारा भी तो नहीं है दस भालों की उचाई 24 गज़ पर स्थाई नाक की सीद पर है वो निशाना साध लो अच्छा तो ये जी विक्रम की मदद कर रहा है अभी देखती हूँ मैं इसको महराज एक और उपाय सुझा मैं उसका ध्यान मेरी और केंद्रित करता हूँ आप अपने चक्र का उप्योग कीजिए ले तुझे ही भस्म कर दूंगी मैं महराज दाइं और हो जाएए विक्रम में जुसा का नाश करना कोई मामूली बात नहीं थी तुम सच मुझ बहुत शूर वीर हो पर मुझा जाएए कि मदद के बिना यह मुम्किन नहीं हो पाता आज की कहानी तो काफी रोमांचक थी लेकिन बात सीदी सी है मुश्किल से डर कर कभी पीछे नहीं हटना चाहिए बस यही मूल मंत्र है तो दोस्तों अब मैं चलता हूँ फिर मुलाकात होगी अगले रोमांचकारी सफर में